Hello friends, good evening and welcome again to Dhan Mantra channel. दोस्तों, इंडियन इक्विटी मार्केट के लिए ज़बरदस्त बुल रन का एक दौर चल रहा है और आपने देखा बैंक निफ्टी निफ्टी ज़बरदस्त एक हुंकार भर रहे हैं। Every day you are looking at new highs. आज तो ये देखिए फोर्टी थाउजेंड का लेवल बैंक निफ्टी छूते छूते रह गया, थोड़ी सी करेक्शन आई है ऊपर से। H D F C bank में भी आपने देखा कि जो उसने आज हाई बनाया था वहाँ से करीब पैंतीस चालीस रुपये टूटा है। एक प्रॉफिट बुकिंग का जो है माहौल वहाँ बना after a very good result. लेकिन इन जनरल बैंक निफ्टी ने देखिए करीब पॉइंट एट परसेंट की बढ़ोतरी दी है। और आज निफ्टी बैंक में जो पीएसयू बैंकों के शेयर हैं उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त जो है प्रदर्शन किया है। आपने देखा पीएनबी का शेयर बड़ा अच्छा चला और वहीं से क्लू लेते हुए आज yes bank के शेयर ने भी एक धमाकेदार प्रदर्शन किया है। एक समय तो देखिए ऐसा लग रहा था कि शायद दस परसेंट के ऊपर क्लोजिंग आएगी, लेकिन देखिए yes bank में जैसा हमेशा होता है कि चूँकि रिटेल बंधुओं की भागीदारी ज़्यादा है, इंट्राडे भी कई लोग करते हैं, तो ऊपर से जो है प्रॉफिट बुकिंग आ गई और एक जो एक बड़ी साइकोलॉजिकल अच्छी क्लोजिंग होती है अगर चौदह रुपये के ऊपर होती, वो नहीं हो पाई। लेकिन ओवरऑल एक अच्छा माहौल yes bank के काउंटर पे आज बना। देखिए दोस्तों, कल शेयर होल्डिंग पैटर्न पे हम लोगों ने डिस्कशन किया और ये जाना कि किसने बेचा और किसने ख़रीदा। देखिए उसके बाद जो आज का सेशन था वो उसका एक रिएक्शन था। तो देखिए रिएक्शन के दौर पे जो बाज़ार ने उसको एक थम्स अप दिया है, जो बाज़ार की अपनी अंडरस्टैंडिंग है उसके आधार पर बाज़ार ने उसको एक थम्स अप दिया है। लेकिन दोस्तों हमें देखिए, हम कई लोग हमारे व्यूअर्स हैं जो भी yes bank में इन्वेस्टमेंट करते हैं, देखिए कुछ लोग इंट्राडे करते हैं, कुछ लोग शॉर्ट टर्म करते हैं इन the sense कि एक हफ्ते के लिए ट्रेड करते हैं, कुछ लोग मोमेंटम चेज करते हैं, कुछ लोग आप मान के चलिए महीने भर के लिए ट्रेड करते हैं, और कई जो बहुत से लोग इसमें फंसे भी हुए हैं वो अपने लेवल का इंतज़ार कर रहे हैं, और कुछ लोग जो है बॉटम फिशिंग करके भी अपने एक सपने संजोए हुए हैं कि हम इन्हें दस साल पंद्रह साल बाद बेचेंगे। लेकिन दोस्तों अभी यहाँ बैठ के हम बारह साल दस साल आगे का प्रोजेक्शन तो इस वीडियो के माध्यम से नहीं दे सकते हैं, उसके लिए तो एक सेपरेट वीडियो बनाना पड़ेगा। लेकिन जिन लोगों का बहुत शॉर्ट टर्म का नज़रिया है, स्पेशली जो लोग एक महीना के इम्पैक्ट से yes bank को ख़रीदना चाहते हैं, उनके लिए देखिए जैसे कि मेरे इस वीडियो की टैगलाइन कहती है, दो देखिए बड़े इंपॉर्टेंट लेवल आपको ध्यान रखने पड़ेंगे। देखिए मैंने अभी तक yes bank पे बड़े वीडियो बनाए हैं, लेकिन कभी मैंने चार्ट खोलकर आपको कभी ये नहीं बताया, क्योंकि देखिए इवेंट ड्रिवन ये जो काउंटर है तो यहाँ पे देखिए चार्ट की बड़ी ज़्यादा अहमियत नहीं रह सकती है, क्योंकि अगर कोई अच्छी खबर आती है तो ये चलता है, ख़राब खबर आती है तो गिर भी जाता है। और ख़बरों का दौर yes bank के काउंटर पे मतलब एक नॉर्मल चीज़ हो गई है। सो बट मैंने पिछले चार महीने से दो फिगर तो देखिए बड़ी इंपॉर्टेंट निकल के आई है कि yes bank को अब मतलब आज के बाद आपको दो लेवल बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। देखिए नीचे के लेवल पे बारह रुपया साठ पैसे का लेवल, अब किसी भी हालत में yes bank को ये लेवल नहीं तोड़ना होगा। अगर अब फिर ये लेवल तोड़ता है तो ये मान के चलिए कि कुछ खतरे की घंटी हो सकती है। उसी प्रकार ऊपर के लेवल पे अगर yes bank अब देखिए पिछले कुछ दिन पहले तो पंद्रह लेवल पंद्रह रुपये के ऊपर गया था, लेकिन एक फिगर ध्यान रखिए वो है पंद्रह रुपये दस पैसे का। इसको कहीं आप लोग डायरी में भी लिख सकते हैं कि पंद्रह रुपये दस पैसे का अगर yes bank ने रिज़ल्ट के पहले या रिज़ल्ट के बाद क्रॉस करके वहाँ सस्टेन करता है विद वॉल्यूम, देखिए वॉल्यूम भी करीब अस्सी नब्बे करोड़ का होना चाहिए, और अगर वो एक दो दिन तक वहाँ ठहरता है तो आप ये लिख लीजिए कि सत्रह से अट्ठारह रुपये के लेवल के रास्ते खुल जाएंगे। और वंस अट्ठारह रुपये के लेवल को इसने क्रॉस किया तो आप सभी लोग जो लोग फ़ोन करके और यूट्यूब में हमारे कमेंट सेक्शन में या व्हाट्सएप के थ्रू पूछ रहे हैं कि सर बाईस रुपये कब आएंगे, देखिए वो लेवल अट्ठारह रुपये क्रॉस करने के बाद उस लेवल की आशंका बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। देखिए जैसे कि अभी हम लोगों ने डिस्कशन किया है कि इवेंट ड्रिवन काउंटर है। अब देखिए अपकमिंग इवेंट्स हैं जो एआरसी बिजनेस का आरबीआई से कंफर्मेशन होना है, और इन लोगों ने जो कई तीन चार लोगों को शॉर्टलिस्ट किया है, जैसे जेसी फ्लावर है, ये देखना पड़ेगा कि अल्टीमेटली एआरसी बिजनेस किसके हाथ में गया, और सबसे बड़ी चीज़ ये देखनी पड़ेगी कि किन टर्म्स एंड कंडीशन पे गया है, इन the sense कि कितने हेयर कट पे वो सारे बिजनेस एआरसी को ट्रांसफ़र किए गए हैं। एआरसी में फ़ंड का ट्रांसफ़र होना तो एक इवेंट होगा, लेकिन टर्म्स एंड कंडीशन भी जो है बहुत बड़ा इवेंट होगा। और अभी देखिए फंड रेजिंग आपने जो हम लोगों ने देखा था कि एजीएम के माध्यम से दस हज़ार करोड़ रुपए का जो फंड yes bank को उठाना था, देखिए अभी उसके बाद तो yes bank ने अभी कोई कदम अभी उठाए नहीं है, तो वो भी एक इवेंट होगा। बाईस अक्टूबर को yes bank का रिज़ल्ट है और एक बहुत बड़ा इवेंट जो है वो yes bank के होगा। और अभी अगर हम पिछले तीन क्वार्टर के रिज़ल्ट से एक अनुभव लें तो जनरली ये फ्राइडे के दिन चूँकि रिज़ल्ट आ रहा है तो ये मार्केट our के बाद ही आएगा, तो हमें सैटरडे और संडे को इस पर स्टडी करके मंडे को जो है मार्केट इसका रिएक्शन देगा। देखिए जिस प्रकार के बैंकिंग के शेयरों में तेज़ी है, बैंक निफ्टी में तेज़ी है, एक्सपेक्टेशन तो ये है कि सारे बैंकों के शेयर अच्छे आने चाहिए। तो let's keep our finger cross, let's hope कि कल जो है yes bank का शेयर अगर चौदह रुपये के ऊपर बंद होता है तो देखिए एक रिज़ल्ट की रैली हम देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों ऊपर और नीचे दोनों तरफ आपको जो लेवल्स बताए गए हैं वो अच्छी तरह ध्यान रखें, खासकर वो लोग जो yes bank के काउंटर पर शॉर्ट टर्म के हिसाब से एंट्री लेकर बैठे हैं। जो लोग लॉन्ग टर्म हैं उनके लिए अलग से लेवल दिए जाएंगे। कल के लिए हमारी बहुत सी शुभकामनाएं। Good night.